हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल Defence tutor में। आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे इंडियन Navy SSR और AA के लिए Maths के Practice set नंबर 2 को। और आज का जो हमारा Practice set होगा यह फंक्शन बेस्ड Practice set होगा। इससे पहले हमने एक और आपके लिए लेक्चर्स दिया है Practice set का, वो भी आपके फंक्शन से ही था, फंक्शन चैप्टर से ही था, और ये भी आपके फंक्शन चैप्टर से ही बेस्ट क्वेश्चंस होगा। आपके एक और क्वेश्चंस या फिर दो लेक्चर्स आपको और देंगे, एक या फिर दो लेक्चर्स आपको देंगे फंक्शंस पे, फिर हम नेक्स्ट चैप्टर्स के ओर बढ़ेंगे। ठीक है, जैसा कि आपको पता है कि हम आपको चैप्टर वाइज पढ़ा रहे हैं, मॉड्यूल वाइज पढ़ा रहे हैं, और हमने आपके जो स्टार्टिंग में जो सिलेबस दिया था, एग्जामिनेशन पैटर्न दिया था और बताया था उसमें आपको कि कैसे कैसे आपको सिलेबस आएंगे, आपको कैसे कैसे सिलेबस आपके में दिए गए हैं, कैसे कैसे एग्जामिनेशन पैटर्न है, तो उसमें हम आपको सिलेबस जो बताए थे उसी सिलेबस के अनुसार, उसी सिलेबस के मॉड्यूल के अनुसार हमने आपको पढ़ाएंगे यहाँ पे। ठीक है, देखिए 5 मॉड्यूल्स में हमने आपको बांटे थे, तो ये मॉड्यूल फर्स्ट है हमारा। मॉड्यूल फर्स्ट में कुछ लेक्चर्स है जो कि आपके इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों के कंबाइंड चैप्टर्स हैं, तो आपको मॉड्यूल वाइज पढ़ाया जा रहा है, तो आप वहाँ से जाकर वीडियो देखिए, देखिए कि किस प्रकार से हम कैसे कैसे मॉड्यूल्स को ख़त्म करेंगे। ठीक है, तो चलिए बच्चे ये वीडियोज़ में आगे बढ़ते हैं, और वीडियोज़ में बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड Subscribe जरूर कीजिएगा। तो आइए बढ़ते हैं अपने लेक्चर्स की ओर। पहला क्वेश्चन हमारा, यदि f equal to one comma three, three comma five, two comma six तो फंक्शन का डोमेन क्या है? यानी कहने का मतलब है कि अगर फंक्शन हमारा दिया गया है, ये फंक्शन हमारा, तो इसका डोमेन क्या होगा। ठीक है, देखिए यहाँ पे हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा हुआ है, आपको निश्चिंत रहना है, टेंशन नहीं लेना है। देखिए जो जो आपके जो वर्ड्स होते हैं, मैथमेटिकल वर्ड्स आएंगे, जो टेक्निकल वर्ड्स आएंगे, उनके इंग्लिश मीनिंग भी लिखे रहेंगे ताकि आपको सभी चीज़ समझ में आ जाएगा। ठीक है, तो इस फंक्शन के आपको फलन निकालना है। फलन कहने का मतलब ये आपका, आपका फंक्शन फलन है, ये फंक्शन है। ठीक है, प्रांत निकालना है यानी डोमेन निकालना है। ठीक है, तो इस फंक्शन के आपको क्या निकालना है बच्चे, डोमेन निकालना है। तो कैसे निकालिएगा, तो हमने आपको बताया था कि किसी भी फंक्शन का डोमेन क्या होता है। डोमेन होता है जो वैल्यू हम पुट करते हैं, और रेंज क्या होता है, जो वैल्यू हमें मिलता है। ठीक है, तो हमने आपको सिखाया था कि अगर फंक्शन लिखा हो इस तरह से, फंक्शन इस, अगर इस तरह से लिखा गया हो, एक सेकेंड, फंक्शन लिखा गया हो वन कॉमा थ्री और क्या है, सॉरी, और क्या है बच्चे आपका थ्री कॉमा थ्री कॉमा फाइव और क्या है आपका टू कॉमा सिक्स, तो आपका जो डोमेन होता है वो क्या होता है, जो पहले वाला जो नंबर होता है वही आपका क्या होता है, डोमेन होता है। तो ये क्या है, पहले वाला नंबर 1 है, फिर क्या है आपका, फिर 3 है, फिर क्या है 2 है। तो आपका डोमेन क्या हो गया, डोमेन हो गया इस फंक्शन का, डोमेन हो गया 1 3 या फिर 1 2 2 3 लिखते हैं, 1 2 और 3। ठीक है, और यहीं पे आपको अगर रेंज पूछ दिया जाता तो रेंज क्या लिखते हैं आप, आप इसका रेंज लिखते हैं जो बचा हुआ नंबर है, यानी 3 5 और 6, ये क्या हो जाता है आपका रेंज हो जाता है। तो ऑप्शन मैच कीजिएगा, डोमेन आपको पूछा जा रहा है तो 1 3 2 यानी ऑप्शन नंबर बी। क्या हो गया बच्चे आपका, ऑप्शन नंबर बी हो गया। समझ रहे हैं। देखिए इस टाइप के क्वेश्चंस आपको सिंपल सिंपल क्वेश्चन से पूछे जाते हैं, लेकिन आपको जब तक इस क्वेश्चन का कंसेप्ट नहीं पता होगा, बेसिक कंसेप्ट नहीं पता होगा, तब तक आप उसको नहीं बना पाइएगा। ठीक है, क्वेश्चन भले ही बहुत सिंपल है लेकिन आपको इसके अंदर कंसेप्ट जानना है। नेक्स्ट क्या है आपका, Range of function x minus three upon three minus x, इसका आपको क्या पूछा जा रहा है बच्चे, रेंज पूछा जा रहा है, ठीक है। देखिए एफ एक्स इक्वल टू क्या है, एफ एक्स इक्वल टू है एक्स माइनस थ्री अपॉन क्या है थ्री माइनस एक्स, यही आपका। तो इसका आपको रेंज पूछा जा रहा है, तो देखिएगा इसको थोड़ा सा हम अरेंज करके लिखते हैं। अगर हम ऊपर में से क्या करते हैं, ऊपर वाले में से माइनस क्या करते हैं, माइनस कॉमन लेते हैं, माइनस कॉमन लेंगे तो माइनस वन हो जाएगा और ये क्या हो जाएगा थ्री माइनस एक्स हो जाएगा, अपॉन क्या हो जाएगा नीचे थ्री माइनस एक्स हो जाएगा, ठीक है। ये थ्री माइनस एक्स से थ्री माइनस एक्स कट गया और ये किसके बराबर हो गया, माइनस वन के बराबर हो गया। तो एफ एक्स का वैल्यू क्या हो गया, माइनस वन के बराबर, यानी जो हमारा वैल्यू मिला एफ एक्स का वो क्या मिला, माइनस वन, तो इसका रेंज क्या हो जाएगा, माइनस वन हो जाएगा। समझ रहे हैं? देखिए सिंपल आपको समझना है कि डोमेन वह होता है जो हम एक्स का वैल्यू डालते हैं और रेंज वह होता है जो हमें वैल्यू मिलता है। क्या होता है, जो हमें वैल्यू मिलता है, ठीक है। तो क्या हो गया इसका answer, f x equal to minus one मिल रहा है हमें, तो यानी हमारा जो रेंज क्या हो जाएगा वो माइनस वन के बराबर हो जाएगा, ठीक है। समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है बच्चों, क्या होगा इसका माइनस वन के बराबर हो जाएगा, ठीक है। और ये एक सेकेंड, ये माइनस वन आप इस तरह से नहीं लिख सकते, ये माइनस वन आपको सेट में लिखना पड़ेगा, क्योंकि ये एक ये माइनस वन सिर्फ आपको वैल्यू को बता रहा है और ये माइनस वन इस तरीके से ये आपको सेट को बता रहा है, तो आपको सेट वाइज लिखना है। यहाँ पे भी एक गलती कर देते हैं बच्चों कि ये आपको ऑप्शन नंबर डी को टिक लगाना होगा, ना कि बी को। क्यों? क्योंकि ये आपका क्या है, ये सिंपल वैल्यू बता रहा है और ये क्या सेट बता रहा है, तो आपको सेट में लिखना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे रेंज पूछा जा रहा है और रेंज किसी पार्टिकुलर इंटरवल में आता है, किसी पार्टिकुलर सेट में आएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। यदि इफ अगर f x equal to sine x plus cos x, अगर आपका एफ एक्स का value sine x plus cos x दिया गया हो एंड जी एक्स का वैल्यू साइन स्क्वायर एक्स दिया गया हो, तो एफ तो एफ माइनस जी और इंटू में क्या है ब्रैकेट में माइनस पाई बाई टू का वैल्यू क्या होगा। देखिए तो हमने आपको इस टाइप के क्वेश्चंस बताया था कि एफ माई एफ प्लस जी, आपको वहाँ पे हमने बताया था इससे पिछले वाले वीडियो में कि वहाँ पे क्वेश्चन था f plus five into pi by three, इस टाइप से क्वेश्चन था, आपको इसका वैल्यू पूछा जा रहा था, ठीक है। तो इसको हमने आपको क्या लिखाया था, क्या लिखाया था बच्चों, हमने कैसे बताया था इसको कैसे तोड़िएगा, आप इसको सिंपली इस तरीके से भी लिख सकते हैं, ठीक है। आपको अलग अलग करके इस तरीके से भी आप लिख सकते हैं, ठीक है। तो सिमिलरली यहाँ पे क्या है, एफ माइनस जी है और उसके अंदर क्या है माइनस पाई बाई टू है, तो आप इसको अलग अलग तोड़ के लिख सकते हैं। देखिए कैसे हम इसको लिख के दिखाते हैं आपको, एक सेकेंड रुक जाइए। चलिए ये क्या है, इसको आप लिख सकते हैं एफ माइनस जी है ना, और अंदर क्या है माइनस पाई बाई टू है, तो आप इसको इससे इस तरह लिखिएगा f of minus pi by two minus times of g of minus pi by two, आप इसको इस तरह से बिल्कुल लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये आपका क्या होता है, देखिए इसको आप इतना अगर लिख लीजिएगा तो आपको सारे क्वेश्चंस आपको समझ लीजिए। अब इसके बाद जो भी प्रोसेस होंगे बहुत ही सिंपल प्रोसेस होंगे, बच्चे यही नहीं समझ पाते हैं, इस कारण से इस क्वेश्चन को छोड़ देते हैं, ठीक है। देखिए तो इसको कैसे लिखेंगे अब हम, f of minus pi by two, तो एफ ऑफ क्या है एक्स है, तो इसके अंदर क्या क्या करना पड़ेगा बच्चे, जहाँ जहाँ एक्स है वहाँ माइनस पाई बाई टू हमें डालना पड़ेगा। चलिए तो डाल देते हैं एफ ऑफ एक्स का वैल्यू, एक second, minus pi by two, तो sine of minus pi by two डाल देंगे plus cos of minus pi by two डाल देंगे, ठीक है। फिर माइनस लिखेंगे और g of minus pi by two यानी जी का वैल्यू ये है, तो sine minus pi by two का होल स्क्वायर, ठीक है। तो sine pi by two, sine minus pi by two है तो माइनस तो बाहर आ जाएगा साइन से, साइन से माइनस बाहर आ जाएगा और पाई बाई टू का वैल्यू क्या होता है, साइन पाई बाई टू का वैल्यू क्या होता है, वन होता है, ठीक है। ये क्या हो गया, माइनस टाइम्स ऑफ वन हो गया, फिर प्लस हो गया। Cos minus pi by two क्या होता है, तो कॉस के अंदर कुछ भी डाल दे, पाई बाई टू डालेंगे जब भी कॉस के अंदर तो उसका वैल्यू हमेशा जीरो देगा, तो ये तो वैल्यू जीरो दे दिया हमें, ठीक है। फिर क्या लिखेंगे, माइनस लिखेंगे साइन, और ये साइन आपका माइनस आ जाएगा बाहर, और साइन पाई बाई टू रहेगा तो साइन पाई बाई टू का वैल्यू वन हो गया और माइनस वन, और इस पर क्या है स्क्वायर है, तो माइनस वन का स्क्वायर क्या हो जाएगा बच्चे, वन हो जाएगा, ठीक है। तो ये माइनस वन और ये माइनस वन ये जीरो है, तो ये क्या हो जाएगा आपका सिंपली माइनस माइनस क्या हो जाएगा आपका प्लस हो जाएगा, तो क्या हो गया माइनस टू हो जाएगा, क्या हो जाएगा बच्चे आपको माइनस टू हो जाएगा। तो ऑप्शन मैच करेंगे कि माइनस टू हमारा कौन सा ऑप्शन है, option number D is the right answer, क्या है D is the right answer, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन को पढ़िए एक बार। नेक्स्ट क्वेश्चन को, क्वेश्चन में क्या कहा जा रहा है कि if f x equal to x minus one का मॉड दिया जा रहा है, यानी अगर फंक्शन आपको एक्स माइनस वन का मॉडलस दिया जा रहा है तो फंक्शन का क्या निकालना है, आपको रेंज निकालना है, ठीक है। फंक्शन का परास निकालना है, परास करने का मतलब रेंज निकालना है, ठीक है। तो फंक्शन का रेंज क्या होगा, ठीक है, तो कैसे निकालिएगा इस क्वेश्चन में, इस क्वेश्चन को कैसे निकालिएगा बताइए बच्चों। देखिए तो ये आपका क्या है, एक्स माइनस वन का मॉड है, क्या है बच्चे, एक्स माइनस वन का मॉड है, ठीक है। चलिए यहाँ पे लिखते हैं एक्स माइनस वन का मॉड, ये क्या है, एक सेकेंड, चलिए एक्स माइनस वन का मॉड है। चलिए ये क्या दिया हुआ है बच्चों, ये दिया आपको एक्स माइनस वन का मॉड, तो थोड़ा सा और इसको अच्छे से लिख लेते हैं। एफ एक्स इक्वल टू दिया गया हमें एक्स माइनस वन का मॉड, और इसका क्या पूछा जा रहा है आपसे, इसका आपको रेंज पूछा जा रहा है, ठीक है। रेंज यानी आपका एफ एक्स का वैल्यू क्या आएगा, ठीक है। तो आपको पता होना चाहिए बच्चे कि मॉडलस फंक्शन आपने पढ़ा होगा, तो मॉडलस फंक्शन में क्या होता है, मॉड ऑफ एक्स जो होता है वो उसका वैल्यू जो होता है, अगर कोई function f x equal to या फिर कह सकते हैं आप simply g x equal to आपको मॉड मॉड ऑफ एक्स दिया गया हो, तो मॉड ऑफ एक्स का वैल्यू जो होता है वो हमेशा बच्चे क्या होता है, greater than equal to zero होता है, यानी वो हमेशा जीरो से बराबर या फिर जीरो से बड़ा होगा, कभी मॉड का वैल्यू जो होता है वो निगेटिव नहीं आता है, ठीक है। तो यहाँ जो हमारा एक्स माइनस वन है, सिमिलरली एक्स माइनस वन जो होगा इसका वैल्यू जब भी आएगा वो क्या होगा, greater than equal to zero के बराबर ही आएगा। जब भी आएगा ये मॉड का वैल्यू तो निगेटिव कभी नहीं आएगा, ये जब भी आएगा तो ग्रेटर देन और इक्वल टू जीरो के बराबर आएगा। तो ऑप्शन मैच कीजिएगा, इसको और तरीका होता है लिखने का, इसको आप इस तरह से भी लिख सकते हैं, ये आपका ब्रैकेट जीरो और कहाँ से इन्फिनिटी तक, यानी जीरो से लेकर इन्फिनिटी तक, यानी हमेशा पॉजिटिव नंबर कभी आएगा तो क्या आएगा, पॉजिटिव नंबर आएगा। तो ऑप्शन मैच करेंगे जीरो से लेकर इन्फिनिटी तक, यानी ऑप्शन नंबर सी। और आप देख रहे हैं देखिए इस ब्रैकेट को इधर से घुमा के लिखा गया है, तो आप इसको, इसको एक और तरीके से लिखते हैं। ये देखिए इस ब्रैकेट का मतलब होता है आप इसको जीरो के पकड़ कर, यानी जीरो को लेकर, ठीक है, और ब्रैकेट सॉरी कॉमा और इन्फिनिटी देंगे। इन्फिनिटी को छोटा वाला ब्रैकेट का मतलब होता है इन्फिनिटी को छोड़कर, इन्फिनिटी को कभी नहीं पकड़ा जाता है, इन्फिनिटी को हमेशा छोड़ कर लिया जाता है, यानी इन्फिनिटी में हमेशा स्मॉल ब्रैकेट दिया जाता है, या फिर आप इस ब्रैकेट को इधर से ना देकर क्या कीजिएगा, इसको इधर से दे दीजिएगा, तब भी ये छोटे वाले ब्रैकेट के जैसा काम करेगा, यानी इन्फिनिटी को छोड़कर ही बताएगा, ठीक है। तो इस कारण से इसका ऑप्शन क्या है, ऑप्शन नंबर सी है, ठीक है। चलिए, तो ये सब ब्रैकेट का भी मतलब होता है, आपको थोड़ा सा इसको भी ध्यान देना पड़ता है, नहीं तो ऑप्शन क्या होता है गलती टिक लगा देते हैं बच्चे, ठीक है।
चलिए समझ में आ गया कि इन्फिनिटी का क्या होता है, आपका जो मॉडुलस होता है उसका हमेशा रेंज होता है जीरो से बड़ा, यानी जीरो और जीरो से बड़ा आएगा हमेशा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। F x equal to root under log sixteen x square, तो आपको डोमेन निकालना है। डोमेन कहने का मतलब एक्स का वैल्यू निकालना है, ठीक है, एक्स का वैल्यू आपको फाइंड करना है, ठीक है। चलिए तो देखिए आपको पता होना चाहिए कि रूट के अंदर जब भी वैल्यू होता है वो हमेशा क्या होता है, ग्रेटर देन और इक्वल टू क्या होता है बच्चे आपका जीरो के बराबर होता है, ठीक है। तो देखिए रूट के अंदर जब भी वैल्यू तो रूट के अंदर क्या है, रूट के अंदर है हमारा log of sixteen x square. देखिए आपको बताना चाहिए कि रूट अंदर एक्स रहेगा कभी वैल्यू, तो ये जो एक्स का वैल्यू होगा वो हमेशा greater than equal to zero होगा। क्यों? क्योंकि रूट का वैल्यू जब भी होता है उसके अंदर हम पॉजिटिव वैल्यू डालते हैं। यहाँ पे हम रियल नंबर की बात कर रहे हैं, कॉम्प्लेक्स नंबर की नहीं बात करते हैं, तो आपको जब भी डालेंगे रूट के अंदर तो वैल्यू हमेशा पॉजिटिव ही डालेंगे, ठीक है। तो log of sixteen x square greater than equal to zero, ठीक है। चलिए ये आपका हुआ। आपको क्या करना है, फिर आपको यहाँ से x का वैल्यू निकालना है। x का वैल्यू क्या हो जाएगा, ये आपका एक्स स्क्वायर हो जाएगा ग्रेटर देन इक्वल टू ये आपका सिक्सटीन क्या होगा, sixteen to the power zero, ठीक है। तो x square greater than equal to one, anything पे पावर जीरो वन होता है, तो एक्स स्क्वायर का वैल्यू अगर बड़ा हो गया वन से, एक्स स्क्वायर का वैल्यू बड़ा हो गया वन से, तो आप इसको एक और तरीके से लिख सकते हैं। देखिए आप इसको इस तरह से लिखिए, mod of x greater than equal to one, ठीक है। तो मॉड ऑफ एक्स जब भी greater than equal to one होगा तो ऑप्शन मैच करेंगे, क्या होगा, mod of x greater than equal to one, ठीक है। देखिए आपको इस इस वैल्यू को x square greater than equal to one को आप mod of x greater than equal to one भी लिख सकते हैं, लेकिन अगर आपको ऐसा इंटरवल आपको इस तरह से आंसर नहीं दिया रहा है, आपको इंटरवल वाइज आंसर दिया रहा है, यानी देखिए इस तरह से इंटरवल वाइज आपको आंसर दिया रहा है, तब आप क्या कीजिएगा, तब आप कीजिएगा, देखिए यहाँ जो x square greater than equal to one है, आप इसको क्या कीजिए, एक्स स्क्वायर माइनस वन ले लीजिए इधर और greater than equal to zero कर दीजिए, ठीक है। तो ये हो गया एक्स माइनस वन और ये क्या हो गया एक्स प्लस वन हो गया, greater than equal to zero कर दीजिए। यहाँ से दोनों का वैल्यू फाइंड कीजिएगा, एक्स को क्या कीजिएगा, x minus one equal to zero और x plus one equal to zero. तो यहाँ से क्या वैल्यू आएगा आपका, यहाँ से वैल्यू आएगा आपको एक्स इक्वल टू वन और x equal to minus one, यहाँ से आएगा एक्स इक्वल टू वन और यहाँ से आएगा x equal to minus one, ठीक है। तो इसको आप नंबर लाइन पे प्लॉट कीजिए, माइनस वन और क्या हो जाएगा वन हो जाएगा, ठीक है। फिर क्या लिखेंगे, वन के बाद क्या आता है यहाँ पे आपको, वन के बाद यहाँ पे टू आता है, ठीक है। तो टू को इसमें पुट करके देखेंगे कि हमारा वैल्यू पॉजिटिव आ रहा है या फिर निगेटिव आ रहा है। साइन स्कीम रूल से हम इसको बना रहे हैं। देखिए तो टू डालेंगे तो क्या होगा, टू माइनस वन क्या होता है, वन होता है, और ये क्या होता है, टू प्लस वन क्या होता है, थ्री होता है। तो ये आपका पॉजिटिव आ रहा है, तो यहाँ लिखेंगे हम पॉजिटिव, यहाँ लिखेंगे निगेटिव, यहाँ लिखेंगे पॉजिटिव। बस एक आपको चेक करना है, उसके बाद अल्टरनेट पे चलना है, एक आपको चेक कर लेना है, फिर आपको अल्टरनेट पे चलना है, ठीक है। चलिए तो ये क्या हो गया, प्लस माइनस प्लस हो गया, ठीक है। चलिए तो आपको आपको क्या लेना है, आपको greater than equal to zero लेना है, यानी कहने का मतलब पॉजिटिव वाला वैल्यू लेना है। Greater than equal to zero कहने का मतलब होता है आपको नंबर लाइन पे प्लॉट करने के बाद, आपको साइन देने के बाद आपको क्या देखना होगा कि आपका यहाँ जो वैल्यू है, ये जो इनइक्वलिटी है, ये आपको क्या कह रहा है, ये इनइक्वलिटी हमें कह रहा है कि हमें वैल्यू जो लेना है वो ग्रेटर देन इक्वल टू का, greater than equal to zero का वैल्यू लेना है। कहने का मतलब है कि ये जो वैल्यू जब भी लिया जाएगा वो पॉजिटिव वैल्यू लिया जाएगा। तो पॉजिटिव वैल्यू यहाँ पे है और पॉजिटिव वैल्यू कहाँ है, यहाँ पे है, ठीक है। तो यहाँ पे जो इसका आंसर होता है, इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा यहाँ पे आपका x जो होगा वो लेस देन होगा माइनस वन से एंड क्या होगा इक्वल टू भी लिख सकते हैं, और x जो होगा वो ग्रेटर देन इक्वल टू होगा वन से, यानी वन से बड़ा और बराबर, और ये x माइनस वन से छोटा और बराबर, समझ रहे हैं। तो इंटरवल वाइज अगर आंसर लिखने का था तो आप इसको यह आंसर लिखते हैं, ठीक है।
चलिए समझ में आ रहा है आपको। और इसको mod x square greater than equal to one को आप mod mod of x greater than equal to one भी लिखते हैं, ठीक है। देखिए ये जो है इसके इक्विवेलेंट आपको यहाँ से दिख रहा होगा, ठीक है। ये जब भी इसको तोड़िएगा mod of x greater than equal to one को तो आपको यही वैल्यू मिलेगा, ठीक है, यही वैल्यू मिलेगा, समझ रहे हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है आपका, नेक्स्ट क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि the domain of function f x equal to log of sine square x. आपको log of sine square x का डोमेन निकालना है। तो log of sine square x कहने का मतलब आपका जो एक्स का वैल्यू है उसको आपको बताना है, एक्स का वैल्यू आपको बताना है। तो याद रखिएगा कि लॉग के अंदर अगर आपको फंक्शन दिया जाए, अगर कोई फंक्शन, एक सेकेंड, अगर कोई function g x equal to log of x दिया जाए तो आपको यहाँ पे डोमेन जब भी पूछा जाए तो डोमेन कहने का मतलब एक्स का वैल्यू, तो ये जो एक्स का वैल्यू होगा वो हमेशा क्या होता है बच्चे आपका ग्रेटर देन क्या होता है बच्चे आपका, ग्रेटर देन क्या होता है जीरो के बराबर, इक्वल टू नहीं होता है। याद रखिएगा इक्वल टू बिल्कुल नहीं होता। अगर आप यहाँ पे greater than equal to zero के लिख देंगे तो ये क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, और ये क्या है आपका सही हो जाएगा। क्यों? क्योंकि ये क्यों ये गलत हो गया, ये, ये, ये इसलिए गलत हो गया क्योंकि जो आपके लॉग के अंदर होता है वो कभी जीरो नहीं डाला जाता है, इस कारण से हम इसको जीरो के बराबर नहीं लिख सकते, ठीक है। चलिए तो आपको इसका आंसर तो ये होता है, लेकिन यहाँ पे आंसर थोड़ा सा हमारा क्या होगा, डिफरेंट होगा। क्यों? क्योंकि फंक्शन थोड़ा सा अलग है। यहाँ फंक्शन हमारा log of sine square x है, log of sine square x है, तो हमारा जो साइन स्क्वायर एक्स होगा, साइन स्क्वायर एक्स होगा वो क्या होगा, ग्रेटर देन इक्वल टू आपका जीरो होगा। क्या होगा, ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो होगा, ठीक है। तो ग्रेटर देन इक्वल टू नहीं, sorry, simply greater than zero होगा। तो greater than sine square x greater than zero होगा, ठीक है। तो साइन स्क्वायर एक्स जब भी ग्रेटर देन जीरो होगा, ठीक है, तो देखिए क्या होगा, sine square x greater than zero, तो आप इसको सिंपली लिख सकते हैं sine x greater than zero. क्या लिख सकते हैं, sine x greater than zero. और आपको पता होना चाहिए कि साइन एक्स जो होगा जीरो से बड़ा कब होगा, जब आपका एक्स जो होगा वो क्या करेगा, किससे बिलोंग करेगा, रियल नंबर से, माइनस एन पाई से। अब आप सोच रहे हैं कि ये माइनस एन पाई हमने क्यों किया। देखिए आप अगर एन पाई यानी साइन के अंदर किसी भी एन पाई को डालिएगा, एन पाई कहने का मतलब इस एन के जगह पे वन डाल देते हैं थोड़ी देर के लिए, तो क्या हो गया, ये पाई हो गया। एन की जगह पर टू डालेंगे तो टू पाई हो जाएगा, ठीक है, थ्री डालेंगे तो थ्री पाई हो जाएगा। तो आप इसमें से किसी भी वैल्यू को डालिएगा, pi, two pi, three pi, किसी भी पाई को डालिएगा तो साइन के अंदर जैसे ही आप पाई डालेंगे तो साइन पाई क्या होगा, जीरो हो जाएगा। और आपको जीरो के बराबर नहीं लाना है, याद रखिएगा यहाँ इक्वल टू जीरो नहीं दिया गया है, तो आपको क्या करना पड़ेगा, इस वैल्यू को हटाना पड़ेगा। एक्स के अंदर साइन के अंदर किसी भी रियल नंबर को डाल सकते हैं, किसी भी वैल्यू को डालिए, साइन आपका कुछ ना कुछ वैल्यू देगा, ठीक है, साइन कुछ ना कुछ वैल्यू देगा आपको। लेकिन आप जैसे ही यहाँ पे एन पाई को डालिएगा, इस कंडीशंस में एन पाई को डालिएगा तो ये साइन आपका जीरो के बराबर दे देगा और आपको जीरो के बराबर नहीं चाहिए। क्यों नहीं चाहिए? क्योंकि जैसे ही जीरो के बराबर आप वैल्यू को ला दीजिएगा साइन के बराबर, तो साइन जीरो यहाँ पे पुट कर दीजिएगा तो ये क्या हो जाएगा आपका लॉग, आपका लॉग जीरो हो जाएगा, और जो कि क्या है आपका अनडिफाइंड है, लॉग जीरो हो जाएगा क्योंकि क्या है अनडिफाइंड है, क्योंकि लॉग के अंदर कभी भी जीरो नहीं आता है, ठीक है। तो इस कारण से हम ये एन पाई वाला वैल्यू को क्या करेंगे, छोड़ देते हैं, एन पाई वाला वैल्यू को क्या करते हैं, छोड़ देते हैं, ठीक है। तो ऑप्शन मैच करेंगे ऑप्शन नंबर डी। समझ रहे हैं, साइन के अंदर एक्स का वैल्यू आपको फाइंड करना है तो एक्स तो हम कुछ भी डाल सकते हैं साइन के अंदर, रियल नंबर से कुछ भी डाल सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पे एन पाई नहीं डालेंगे इस कंडीशन में, क्योंकि इस कंडीशन में एन पाई इसके लिए नहीं डालेंगे क्योंकि जैसे ही साइन के अंदर एन पाई डालेंगे तो साइन हमारा क्या देगा, जीरो दे देगा, और लॉग के अंदर जीरो क्या होता है, अनडिफाइंड होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
रेंज ऑफ द फंक्शन, हमने आपको कहा था कि रेंज पे आपको बहुत सारे क्वेश्चंस करवा देंगे, आपको टेंशन नहीं लेना है बिल्कुल, आपको सारे क्वेश्चंस आपको अच्छे से क्लियर हो पाएंगे, ठीक है। देखिए तो कहा जा रहा है कि find the range of the function f x mod of x upon x जब x not equal to zero है और इक्वल टू जीरो है कब, जब x इक्वल टू जीरो है, ठीक है। देखिए फंक्शन आपको कहा जा रहा है, फंक्शन को थोड़ा समझिएगा, इस ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा है, ये क्वेश्चन थोड़ा सा अच्छा है, आपको समझने वाला क्वेश्चन है, बस दो लाइन का क्वेश्चन भी नहीं है ये, लेकिन आपको कंसेप्ट इसमें छुपा हुआ है, ठीक है। चलिए देखिए ये आपका क्या है, जब x not equal to zero और जब x equal to zero, x not equal to zero कहने का मतलब होता है ये दोनों को, इस दोनों जो लिखे गए हैं x का वैल्यू, इसके अपने अपने मीनिंग है। देखिए x not equal to zero कहने का मतलब x का वैल्यू कुछ भी होगा, x का वैल्यू निगेटिव भी होगा, इस कंडीशन में x का वैल्यू पॉजिटिव भी होगा, लेकिन x इक्वल टू जीरो कहने का मतलब है यहाँ पे सिंपली x इक्वल टू जैसे ही जीरो पुट करेंगे फंक्शन में तो हमारा जो वैल्यू होगा वो क्या देगा, फंक्शन का वैल्यू क्या दे देगा आपको, जीरो दे देगा, ठीक है। चलिए तो आपको यहाँ पर रेंज निकालना है, रेंज कहने का मतलब आपको एफ एक्स का वैल्यू निकालना है, रेंज कहने का मतलब एफ एक्स का वैल्यू निकालना है, ठीक है। आपको पता होना चाहिए कि जब भी मॉड ऑफ एक्स होता है तो मॉड ऑफ एक्स क्या होता है, मॉड ऑफ एक्स होता है किसके बराबर, एक्स के बराबर जब आपका x greater than equal to zero होता है। Mod of x minus x के बराबर होता है जब एक्स क्या होता है, greater than sorry less than zero होता है, समझ रहे हैं। मॉड ऑफ एक्स बराबर होता है मॉडल मॉडलस ऑफ फंक्शन, किसी भी मॉडलस फंक्शन को तोड़ने का तरीका होता है, जैसे आपको कोई फंक्शन मॉड ऑफ एक्स है तो इस मॉड ऑफ एक्स को तोड़ने का तरीका होता है कि जब भी ये मॉड ऑफ एक्स एक्स के बराबर दे देता है, कब देता है, जब एक्स का value greater than equal to zero होता है। लेकिन मॉड ऑफ एक्स आपका माइनस एक्स देता है, कब देता है, जब एक्स का वैल्यू लेस देन जीरो होता है। अब ये जो इक्वल टू का साइन है आप किसी में भी दीजिए, या तो इसमें दे दीजिए या तो इसमें दे दीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। चलिए इसलिए इसके लिए कंफ्यूज नहीं होना है। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया model of x, mod of x को कैसे कैसे तोड़ते हैं, ठीक है। तो इस फंक्शन को क्या करते हैं, थोड़ा सा और अच्छे से तोड़ कर लिखते हैं, ठीक है। तो इस मॉड ऑफ एक्स को क्या करेंगे, एक्स लिखेंगे अपॉन एक्स लिखेंगे कब, जब एक्स क्या होगा greater than equal to zero होगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे क्या है, इस मॉड ऑफ एक्स को माइनस एक्स लिखेंगे अपॉन एक्स लिखेंगे कब, जब एक्स का वैल्यू लेस देन क्या होगा, जीरो होगा, ठीक है। और ये आपका यहाँ पे आप काम कीजिए, इक्वल टू जीरो लिखने का जरूरत नहीं है, क्यों जरूरत नहीं है, क्योंकि इक्वल टू जीरो के लिए आपको वैल्यू यहाँ पे अलग से दिया गया हुआ है, ठीक है। और आपका एक और क्या बचेगा, जीरो होगा जब आपका कब एक्स का वैल्यू क्या होगा, जीरो के बराबर होगा। हमने इसको क्या किया, फंक्शंस को तोड़ लिया, तीन भागों में तोड़ लिया, पहले दो भाग में दिया गया था और इसको हमने तीन भाग में तोड़ लिया। इसको थोड़ा सा और अच्छे से लिखेंगे, ये एक्स एक्स कट के वन हो जाएगा जब एक्स ग्रेटर देन जीरो के बराबर होगा, ये आपका माइनस वन हो जाएगा जब एक्स लेस देन जीरो के बराबर होगा, ये आपका जीरो हो जाएगा जब एक्स इक्वल टू जीरो के बराबर होगा, ठीक है। तो यहाँ से आपका वैल्यू पता चला है कि एफ एक्स का जो वैल्यू है हमारा, एफ एक्स का जो वैल्यू है वो क्या क्या है, एफ एक्स का वैल्यू वन है, माइनस वन है और जीरो है, ठीक है। कब है, कब सब एक्स के अलग अलग वैल्यू पे, एक्स जब ग्रेटर देन जीरो है तो आपका वैल्यू वन है, एक्स लेस देन जीरो है आपका वैल्यू माइनस वन है, क्या है आप जब का एक्स इक्वल टू जीरो है आपका जब, तो एक्स का वैल्यू क्या है, जीरो है। तो आपके डिफरेंट एक्स के वैल्यू पे आपके एफ एक्स के वैल्यू अलग अलग आ रहे हैं, तो आपका जो रेंज हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, रेंज हो जाएगा आपका माइनस वन वन और ज़ीरो, माइनस वन वन और ज़ीरो, यानी ऑप्शन नंबर सी। समझ रहे हैं, माइनस वन वन और जीरो, यानी क्या हो गया आपका ऑप्शन नंबर सी हो गया आंसर। समझ रहे हैं कैसे तोड़ना है। सबसे पहले यहाँ पे मॉडुलस ऑफ एक्स को तोड़ना था और फंक्शंस को रीडिफाइन करना था। ये फंक्शन आपको पहले से डिफाइन किया गया है, इसको हमने यहाँ पे क्या किया, रीडिफाइन किया, फिर से अलग तरीके से डिफरेंट तरीके से डिफाइन किया और फिर वहाँ से हमने देखा कि एफ एक्स का वैल्यू क्या आ रहा है डिफरेंट डिफरेंट एक्स पे। और रेंज आपको पता है, रेंज क्या होता है, रेंज वही होता है जो हमारा वैल्यू एफ एक्स का मिलता है हमें, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। F x equal to sine x function का रेंज क्या होगा, क्या कहा जा रहा है आपको, एफ एक्स इक्वल टू क्या दिया जा रहा है आपको, एफ एक्स इक्वल टू दिया जा रहा है, एफ एक्स इक्वल टू दिया जा रहा है आपका ब्रैकेट के अंदर क्या है साइन एक्स, ठीक है, क्या है साइन एक्स है, ठीक है। तो आपको क्या बताना है बच्चे, आपका आपको बताना है रेंज बताना है, ठीक है, क्या बताना है आपको, रेंज बताना है। देखिए ये जो आपका मीनिंग होता है, ये जो आपका ब्रैकेट है, इस ब्रैकेट का मीनिंग होता है, इस ब्रैकेट का कहने का मतलब होता है कि ये जो ब्रैकेट हमें बताता है जी I F के बारे में, ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन क्या होता है, जी I F के बारे में हमें बताता है। और ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन जो होता है बच्चे, वो हमेशा क्या होता है, एक आपको इंटीजर देगा, इंटीजर देगा। और इंटीजर किस प्रकार से देगा, जैसे आप जब भी इसके अंदर आपको अगर ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन के बारे में आपने पढ़ा होगा कि ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन अगर एक्स है तो अगर इस एक्स के अंदर आप इस एक्स के जगह पे अगर 1.5 डालते हैं तो जो आपका इस एक्स के अंदर आप 1.5 डालते हैं जो आपका वैल्यू मिलेगा वो मिलेगा 1। ये हमेशा आपका जो वैल्यू होगा उससे एक कम देगा वैल्यू। जैसे आप 1.5 डालिएगा तो 1.5 से सॉरी 1.5 से जो छोटा इंटीजर होगा, 1.5 से छोटा इंटीजर क्या होगा, 1.5 से छोटा इंटीजर 1 होगा, तो आपको क्या देगा, ये 1 देगा। अगर आप x का वैल्यू क्या डालिएगा, 5.9 डालिएगा, ठीक है, तो 5.9 से छोटा इंटीजर क्या होगा, 5.9 से छोटा इंटीजर 5 होगा, तो आपको क्या देगा, ये 5 देगा। अगर वहीं पे आप, अगर वहीं पे आप x का वैल्यू, ये हम आपको इसके लिए बता रहे हैं कि थोड़ा सा रिकैप कर दे रहे हैं, आपने तो ये इसको बिल्कुल पढ़ा होगा ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन के बारे में, लेकिन आप हम इसको थोड़ा सा रिकॉल कर दे रहे हैं, आपको क्या होगा कि समझ में आएगा और अच्छे से, ठीक है। तो यहाँ पे आपका जब x का वैल्यू क्या हम डालेंगे, x का वैल्यू जब हम डालेंगे, x का वैल्यू जब हम डालेंगे क्या, मान लेते हैं x का वैल्यू हम डालते हैं minus two point one, minus two point one, ठीक है, तो इसका वैल्यू क्या देगा, तो बच्चे क्या करेंगे, इसका वैल्यू लिख देंगे माइनस टू, ठीक है, माइनस टू लिख देंगे, जो कि क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। हमने आपको क्या बोला है तुरंत अभी, हमने आपको बोला है कि इससे छोटा वैल्यू, इससे छोटा वाला इंटीजर, तो माइनस टू पॉइंट वन से छोटा इंटीजर क्या होता है, माइनस टू पॉइंट वन से छोटा इंटीजर माइनस थ्री होता है, क्योंकि निगेटिव में जो वैल्यू बड़ा होता है वही क्या होता है बच्चे, वैल्यू छोटा होता है, ठीक है। इसी तरह अगर एक और बता दें आपको कि अगर x का वैल्यू आपको दिया जाए, x का वैल्यू दिया जाए आपका माइनस फाइव पॉइंट नाइन यहाँ पे दिया जाता, तो यहाँ पे 5.9 का वैल्यू 5 दे दे रहा है, लेकिन यहाँ पे 5.9 का आपको क्या देगा, माइनस सिक्स दे देगा। क्यों? क्योंकि इससे छोटा इंटीजर माइनस सिक्स होगा, क्या होगा, इससे छोटा इंटीजर माइनस सिक्स ही होगा। तो इस तरीके से हम ग्रेटेस्ट इंटीजर फंक्शन को डिफाइन करते हैं। और आपको यहाँ पे रेंज पूछा जा रहा है, तो आपको याद रखना है कि साइन एक्स का जो रेंज होता है, सिंपली अगर साइन एक्स की बात करते हैं, साइन एक्स का अगर आपको रेंज पूछता तो साइन एक्स का रेंज कितना होता है, साइन एक्स का रेंज होता है माइनस वन से वन के बीच। क्या होता है? माइनस वन से वन के बीच होता है साइन एक्स का रेंज, ठीक है। लेकिन यहाँ पे साइन एक्स का रेंज नहीं पूछ के आपसे पूछा जा रहा है greatest integers of sine x, greatest integer of sine x. तो ग्रेटेस्ट इंटीजर साइन एक्स का हम क्या करेंगे, इसके ऊपर भी ग्रेटेस्ट इंटीजर चढ़ा देंगे, ठीक है। तो इसके अंदर जो इंटीजर वैल्यू होगा वही आपका, आपका इसका रेंज हो जाएगा। तो आपको माइनस वन से वन के बीच जो इंटीजर होगा वो क्या क्या होगा, वो होगा माइनस वन, जीरो और वन। क्या होगा, माइनस वन और जीरो और क्या आएगा, वन आएगा। तो ऑप्शन मैच कीजिएगा, माइनस वन, जीरो और वन, ठीक है। तो माइनस वन, जीरो और वन, यानी ऑप्शन नंबर डी। समझ रहे हैं? आपको क्या करना है, सिंपली साइन एक्स का रेंज पूछा जाता है तो माइनस वन से वन के बीच होता, लेकिन इसका ग्रेटेस्ट इंटीजर पूछा जा रहा है, जी I F पूछा जा रहा है, तो आपके इसके बीच जितने सारे इंटीजर होंगे वही इसका रेंज हो जाएगा। तो इसका इंटीजर क्या क्या आएगा, माइनस वन आएगा, जीरो आएगा और वन आएगा। समझ रहे हैं? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए कोई भी प्रॉब्लम हुआ आप कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, हम आपके सारे कमेंट्स का जवाब जरूर देंगे। नेक्स्ट क्या है आपका, range of the function f x. आपको f x equal to a sine x plus b into cos x, ठीक है। आपको इसका रेंज पूछा जा रहा है, ठीक है। तो आपको इसका रेंज हम क्या कर सकते हैं, एक आपको इसको डिराइव करके बता सकते हैं। इसको डेरिवेशन करने के बाद आपका क्या रेंज आता है वहाँ से इसका रेंज निकल जाएगा। लेकिन आपको डेरिवेशन जाने की जरूरत नहीं है, यहाँ पे कोई फर्क नहीं पड़ता है डेरिवेशन आपको आता है या फिर नहीं आता है। वहाँ पे आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पूछे जाएंगे और आपको इस क्वेश्चन को हम आपको इसका सिंपली फार्मूला बताते हैं, इसका रेंज बता देते हैं डायरेक्टली, आप उसको रिमेंबर कर लीजिए, इसको याद कर लीजिए और इस पर कभी तुरंत आपको क्वेश्चन बता देते हैं कि दूसरे तरीके से अगर क्वेश्चन पूछेगा तो क्या पूछ सकता है, ठीक है। तो इसका रेंज होता है, याद रखिएगा, इसका रेंज जो होता है वो रेंज होता है कितना आपका, ये रेंज होता है माइनस क्या होता है बच्चा आपका, minus root under a square plus b square से क्या होता है, प्लस में root under a square plus b square, यानी minus root under a square plus b square से plus root under a square plus b square. आप इसको एक और तरीके से लिख सकते हैं, minus root under a square plus b square से आप लिख सकते हैं एफ एक्स का वैल्यू क्या, root under a square plus b square, ठीक है। देखिए इससे आप एक क्वेश्चन पूछ सकता है, देखिए इससे आप इस पे बेस्ड कैसे क्वेश्चन पूछेगा, क्वेश्चन दे देगा आपको, देखिए क्वेश्चन दे देगा आपको y equal to y equal to y equal to दे देगा आपको, कहेगा कि थ्री इंटू, एक second, three into sine x plus four into cos theta, three into sine theta plus four into cos theta, आपको इसका क्या बताना है, आपको इसका रेंज बताना है। तो आप कैसे कीजिएगा, देखिएगा इसका रेंज हम कैसे दिखाते हैं आपको, इसका रेंज लिखेंगे, रेंज लिखेंगे, ब्रैकेट देंगे, minus root under a square plus b square. A क्या है यहाँ पे, ए है आपका साइन का कोफिशिएंट, बी क्या है आपका कॉस का कोफिशिएंट। इस फॉर्मूला को यूज करना हम आपको सिखाना है, अगर आपको यूज करना नहीं आएगा तो आप एग्जामिनेशन में इसको नहीं बना पाइएगा, ठीक है। तो इसका आंसर यूज करना, इसको सीखिए। तो साइन का कोफिशिएंट ए है और कॉस का कोफिशिएंट ए है, तो हम क्या कर रहे हैं, दोनों का स्क्वायर कर दे रहे हैं और क्या कर दे रहे हैं, उस पर रूट चढ़ा दे रहे हैं। तो माइनस लिखेंगे रूट अंडर तीन का स्क्वायर, साइन का कोफिशिएंट क्या है तीन है और कॉस का कोफिशिएंट क्या है चार है, तो तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, कॉमा लेंगे, ठीक है। फिर लिखेंगे रूट अंडर, फिर क्या लिखेंगे तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, यानी ए का स्क्वायर, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर, यानी तीन का स्क्वायर प्लस चार का स्क्वायर, ब्रैकेट डालेंगे, ठीक है। तो इसका रेंज क्या आ जाएगा, इसका रेंज आ जाएगा, एक सेकेंड, इसका रेंज हम यहाँ पे लिख देते हैं, इसका रेंज आ जाएगा माइनस में three square plus four square, यानी थ्री का स्क्वायर नाइन, फोर का स्क्वायर कितना सिक्सटीन, तो सोलह नौ पे क्या होता है पच्चीस आता है, पच्चीस का रूट अंदर क्या होगा पाँच होगा, तो ये क्या हो जाएगा माइनस पाँच होगा और ये क्या हो जाएगा आपका पाँच हो जाएगा। तो माइनस पाँच से पाँच इसका क्या हो जाएगा रेंज हो जाएगा। तो जब भी इससे क्वेश्चन पूछेगा तो आपको इसी तरीके का क्वेश्चन पूछेगा, ठीक है। इस पर एक और अच्छे क्वेश्चन बनते हैं जब यहाँ पे क्या हो कुछ फाइव थ्री इस तरह से प्लस प्लस का कुछ वैल्यू आपको दिया जाए, तो इस तरह के क्वेश्चन कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए आप बच्चे जब भी हमने कोस्ट गार्ड के जितने भी लेक्चर्स को दिए हैं आप जाकर उसको बिल्कुल देखिए। हम आपको हमेशा रिकमेंड कर रहे हैं कि कोस्ट गार्ड के जितने भी लेक्चर मैथमेटिक्स के फिजिक्स के हमने दिए हैं, आप सभी बच्चे एयरफोर्स वाले Navy वाले बच्चे सभी जाकर देखिए, आपको उससे डेफिनेटली हेल्प होगा। सारे एकदम बेहतरीन बेहतरीन कंसेप्ट हमने आपको वहाँ पे सिखा दिए हैं। क्वेश्चन कहीं से भी पूछेगा आप उसको बिल्कुल बनाइएगा, ठीक है। बहुत सारे बच्चों ने हमें कमेंट किया था सर आपके बताने से बहुत सारे क्वेश्चन आए हैं, आपके सारे कंसेप्ट हमें एग्जामिनेशन में पूछे गए थे, तो हम आपको दावा के साथ कहते हैं आप भी जाकर देखिए, आपको भी वो कंसेप्ट आपको बिल्कुल हेल्प करेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्या है आपका द रेंज ऑफ फंक्शन. देखिए हम ऐसा क्यों बोलते हैं, क्योंकि क्या है दोनों का जो सिलेबस है वो क्या है बच्चे आपका सेम है, ठीक है। नेक्स्ट क्या है आपकी the range of the function f x equal to x minus g I of x, ठीक है। देखिए एफ एक्स इक्वल टू, देखिए यहाँ पे इस वीडियो में हमने सारे आपको रेंज और डोमेन के ही क्वेश्चंस करवाए हैं, तो आपको क्या करना है टेंशन नहीं लेना है। हमने आपको कहा था कि रेंज और डोमेन पे बहुत सारे क्वेश्चंस आपको करवा दिए जाएंगे, ठीक है। तो f x equal to x minus क्या है जी I F of x, ठीक है। तो कैसे इसको बनाएंगे, G I F F G I F of x कैसे बनाएंगे इसको देखिएगा। तो x minus g I of x है, यही है। तो देखिए ये कहने का मतलब होता है कि ये जो जी I F x हमें क्या देगा, ये जी I F x हमें देगा, क्या देगा बच्चे, ये जब भी देगा तो आपको एक्स के बराबर देगा या फिर एक्स से क्या देगा बच्चे, छोटा देगा, ठीक है। क्या एक्स से जब भी बराबर देगा, एक्स के बराबर देगा या फिर एक्स से छोटा देगा, ठीक है, समझ रहे हैं। ये जब भी आपको एक्स देगा क्या देगा, एक्स के बराबर देगा या फिर एक्स से छोटा देगा। जैसे देख लीजिएगा यहाँ पे हम आपको एक, एक एग्जांपल देके बताते हैं, देखिएगा आपको सारे चीज़ समझ में आ जाएंगे अच्छे से कंसेप्ट। यहाँ पे देखिए अगर एक्स की जगह पे अगर हम 1.5 डालते हैं तो 1.5 डालें, यहाँ पे माइनस डालेंगे और यहाँ पे क्या डालेंगे जी I F के अंदर 1.5, तो ये तो आपका 1.5 रह जाएगा और जी I F के अंदर 1.5 आपको क्या देगा, ये आपको दे देगा 1 के बराबर। तो ये 1.5 में से 1 किया तो कितना होगा, 0.5 हो जाएगा, ठीक है। एक एग्जाम्पल आपको समझ में आ रहा है। देखिए दूसरा एग्जाम्पल देखिएगा, दूसरा एग्जाम्पल देखिएगा, आपको यहाँ से सारे इस कॉन्सेप्ट को देखिएगा कितने आसानी से हम आपको समझा देते हैं एग्जाम्पल देके, ठीक है। एग्जाम्पल से आपको कैसे समझाते हैं देखिएगा, ठीक है। चलिए यहाँ पे आपका है, यहाँ पे है आपका एक्स है और क्या है जी I F x है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिएगा हम इस एक्स को जब अगर डालते हैं अगर थोड़ी देर के लिए minus two point five, minus two point five डालते हैं और यहाँ डालते हैं माइनस टू पॉइंट फाइव, ठीक है। तो ये तो आपका माइनस टू पॉइंट फाइव आ जाएगा और फिर ये क्या आ जाएगा माइनस आ जाएगा और यहाँ पे क्या आ जाएगा आपका, यहाँ पे आ जाएगा आपका माइनस टू पॉइंट फाइव का क्या उसको घटाएंगे तो ये आपका क्या आएगा माइनस थ्री के बराबर आएगा, क्या आ जाएगा माइनस थ्री के बराबर, ये क्या हो जाएगा आपका प्लस थ्री हो जाएगा। और यहाँ पे आपका करेंगे जब थ्री में से टू पॉइंट फाइव को घटाएंगे तो क्या आ जाएगा आपका, फिर ये जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा, समझ रहे हैं, जीरो पॉइंट फाइव आ जाएगा। तो जब भी आपका ये वैल्यू आएगा वो आपका एक से जीरो के बीच में ही आएगा। ये जब भी वैल्यू देगा आपको इंटीजर देगा वैल्यू, ये इंटीजर आपको सॉरी ये जो फंक्शन आपका होगा ये जब भी आपको वैल्यू देगा जीरो से एक के बीच में, ये वैल्यू आपको जब भी देगा जीरो से एक के बीच में, कभी भी आपको एक से ये बड़ा वैल्यू नहीं दे सकते। आप कितने भी बड़े वैल्यू डाल के यहाँ पे देख लीजिएगा, जब भी आपको देगा ये एक से जीरो से एक के बीच में ही देगा। तो इसका जो रेंज हो जाएगा ये क्या हो जाएगा, रेंज आपका क्या हो जाएगा जीरो से लेकर एक के बीच में, जीरो से लेकर एक के बीच में, एक को छोड़कर, क्यों? क्योंकि ये एक कभी आपको वैल्यू नहीं दे पाएगा, जब भी देगा एक से छोटा वैल्यू देगा, जब भी देगा एक से छोटा वैल्यू देगा और जीरो से बड़ा वैल्यू देगा, ठीक है। जीरो दे सकता है, जीरो बिल्कुल दे सकता है। कब जीरो देगा? जब हम इंटीजर डाल देंगे। जैसे दिखेगा अगर यहाँ पे अगर हम फाइव डाल देते हैं और जी I F, G I F के अंदर भी क्या करते हैं, फाइव डाल देते हैं, तो ये तो आपको फाइव दे देगा और इसका वैल्यू क्या देगा आपको फाइव दे देगा, तो फाइव माइनस फाइव क्या हो जाएगा, जीरो के बराबर हो जाएगा। तो जीरो आपको दे देगा। इस कारण से हमने इसको इस वाला ब्रैकेट दिया, ये वाला ब्रैकेट दिया है इसको जीरो को पकड़ कर, लेकिन हमने वन के जब क्या किया है, ये आपका ब्रैकेट दिया है इधर साइड इसका मुंह खोलकर, क्योंकि जीरो को सॉरी वन को छोड़कर, यानी वन कभी आपका नहीं देगा, ठीक है। तो ये जब भी देगा जीरो से वन के बीच में ही वैल्यू देगा आपको, ठीक है। तो ऑप्शन मैच करेंगे, यानी option number A is the right answer, ठीक है। तो इस तरीके से इन सभी क्वेश्चंस को बनाना है। तो सारे रेंज के आपके बेहतरीन कंसेप्ट, अच्छे अच्छे कंसेप्ट हमने आपको सिखाया है ताकि किसी भी प्रकार का आपको प्रॉब्लम ना हो। आप अपने जो भी आपके टेक्स्ट बुक है आप उसको प्रेफर करेंगे, आप उसको बनाइए। कोई भी डाउट होता है तो पूछिए बच्चे। चलिए बच्चे ये वीडियोस को यहीं तक रखते हैं। अगर अच्छा लगा तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और बताइएगा कि वीडियो कैसा लग रहा है आपको, इसमें आने वाले वीडियोस में कौन से चैप्टर्स आपको चाहिए होंगे। तो thanks for watching my video, तब तक के लिए बाय बाय।